Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe.
Student grant programme को चलाने का फैसला कनाडा के मफाद में किया था। डब्ल्यू ई चैरिटी के शरीक बानियान हाउस ऑफ कॉमन्स की पार्लिमानी कमेटी के सामने पेश हो गए। ऑन्टेरियो में स्कूलों को फुल टाइम खोलने में ख़तरात हैं। माहिरीन सेहत का कहना है कि हुकूमत को तलबा और आम लोगों को कोविड नाइन्टीन से महफूज रखने के दरमियान सही तवाज़ुन कायम करना होगा। अवाम की जानिब से शदीद दबाव का सामना। कैनेडियन हुकूमत ने नोवा स्कॉशिया में होने वाले फायरिंग के वाक़ये की पब्लिक इंक्वायरी का फैसला कर लिया। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव का सिलसिला जारी। कोरोना वायरस से मुतासर होने वाले अफराद की तादाद एक लाख चौदह हज़ार नौ सौ चौरानवे हो गई। फ़ज़ाई परवाज़ों की सूरत हाल मामूल पर आने में चार साल लग सकते हैं। कोरोना वायरस के सबब सयाहत को 320 अरब डॉलर का खसारा हुआ। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद एक करोड़ अड़सठ लाख निन्यानवे हज़ार तक जा पहुंची है, जबकि इस मूजी वायरस से हलाकतें छः लाख तिरसठ हज़ार छः सौ हो गईं। डोनाल्ड ट्रंप का एक बार फिर इंसदाद मलेरिया अद्वियात का कोरोना वायरस के ख़िलाफ़ इस्तेमाल का दिफा। पब्लिक हेल्थ के अहदेदारों ने ट्रंप के मौक़िफ़ को मुस्तरद कर दिया। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। Welcome back. W E charity के शरीक बानियान ने कहा है कि स्टूडेंट ग्रांट प्रोग्राम को चलाने का फ़ैसला कनाडा के मफाद में किया था। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। डब्ल्यू ई चैरिटी के शरीक बानियान ने कहा है कि स्टूडेंट ग्रांट प्रोग्राम को चलाने का फैसला कनाडा के मफाद में किया गया था। डब्ल्यू ई चैरिटी के शरीक बानी मार्क और ग्रेग कैल बर्जर मुतनाज़ा कॉन्ट्रैक्ट की तहकीकात के सिलसिले में हाउस ऑफ कॉमन्स की पार्लिमानी कमेटी के सामने पेश हुए। हाउस ऑफ कॉमन्स की फाइनेंस कमेटी ने डब्ल्यू ई चैरिटी स्कैंडल की समाअत के एक हिस्से के तौर पर दोनों से बात की, जो इस बात का तअय्युन करने के लिए काम कर रही है कि हुकूमत के अहम मेंबर से करीबी माली ताल्लुकात रखने वाली किसी तंजीम को कनाडा स्टूडेंट सर्विस ग्रांट को चलाने के लिए किस तरह एक मुआहिदा हासिल हुआ। फाइनेंस कमेटी के मेंबरान के सवालात के जवाब देते हुए ग्रेग केल बर्जर का कहना था कि कनाडा स्टूडेंट ग्रांट प्रोग्राम का इंतज़ाम हुकूमत से मदद के हुसूल के लिए नहीं कबूल किया, बल्कि इसलिए कबूल किया ताकि इस अहम काम में हुकूमत और नौजवान तलबा की मदद कर सकें। उनका मजीद कहना था कि अफवाहों में कोई सदाकत नहीं।
डब्ल्यू ई चैरिटी ने जब इस प्रोग्राम का कॉन्ट्रैक्ट कबूल किया, इस वक्त हमारी तंजीम को किसी माली मुश्किल का सामना नहीं था, जिसके बायस हम कोई फ़ायदा उठाने के लिए ये फ़ैसला करते। उनका कहना था कि डब्ल्यू ई चैरिटी को इस काम का तजर्बा है और हमारी तंजीम अब तक दो बड़े यूथ सर्विस प्रोग्राम बना चुकी है। हमारा इंतखाब सियासतदानों से हमारे ताल्लुकात की बुनियाद पर नहीं किया गया, बल्कि हमारा इंतखाब इसलिए किया गया कि हमने इस प्रोग्राम को तेज़ रफ्तारी से पाया तकमील को पहुँचाने के लिए अपने पच्चीस साल के तजर्बे को बरूए कार लाना था, क्योंकि इस प्रोग्राम के ज़रिए इस वबा के बावजूद हमें मौसम गर्मा में नौजवान तलबा की ज़िंदगियों में वाज़ेह बेहतरी लाना थी। फाइनेंस कमेटी के मेम्बरान के सवालात के जवाब देते हुए ग्रेग कैलबर्जर ने बताया कि मैं और मेरा भाई डब्ल्यू ई चैरिटी के शरीक बानी हैं। हमने हुकूमत के 900 मिलियन डॉलर्स के स्टूडेंट ग्रांट प्रोग्राम का इंतजाम संभालने के लिए इस वजह से रजामंदी जाहिर की क्योंकि हुकूमत नौजवानों के लिए कुछ खास करना चाहती थी। हमने किसी मफाद के लिए इस मंसूबे का कॉन्ट्रैक्ट कबूल नहीं किया। डब्ल्यू ई चैरिटी ने यह प्रोग्राम कोरोना की वबा के दौरान शुरू करने का फैसला किया। ये वो वक्त था जब हुकूमत और निजी शोबा बुरी तरह से मुतासर हो चुका था। बाज़ लोगों ने यह कहा कि W E charity Canada student service grant से कबल शदीद माली मुश्किलात का शिकार थी, जिसके बायस हमने ये कदम उठाया। ये बात बिल्कुल गलत है। माहिरीन सेहत की जानिब से कहा गया है कि ऑन्टेरियो में स्कूलों को फुल टाइम खोलने में ख़तरात हैं, ताहम इन्हें कम करने के रास्ते मौजूद हैं। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। माहिरीन सेहत की जानिब से कहा गया है कि ऑन्टेरियो में स्कूलों को फुल टाइम खोलने में ख़तरात हैं, ताहम इन्हें कम करने के रास्ते मौजूद हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक वज़ीर तालीम इस हफ्ते री ओपनिंग प्लान का ऐलान करेंगे। प्रीमियर डग फोर्ड ने कहा है कि वो तलबा को कुल वक्ती क्लास में वापस आता देखना चाहते हैं। सूबे के स्कूल बोर्ड के पास 4 अगस्त तक अपने खज़ा के स्कूलों को दोबारा खोलने के मंसूबे पेश करने हैं, लेकिन Toronto Catholic district school board समेत मुतअद्दिद बोर्ड्स ने अपने मंसूबे पहले ही सूबाई हुकूमत को पेश कर दिए हैं, जिनमें सितंबर के महीने में मुकम्मल क्लासें भी शामिल हैं। फिर भी ऑन्टेरियो में वज़ीर तालीम स्टीफन लेचे रवां हफ्ते हुकूमत के दोबारा खोलने के मंसूबे को जारी करने के लिए तैयार हैं। माहिरीन सेहत का कहना है कि इसमें ख़तरात मौजूद हैं, जबकि मुमकिन है कि फुल टाइम क्लासेस बाहिफाजत दोबारा शुरू हो सकती हैं। माहिरीन सेहत का कहना है कि हुकूमत को तलबा और आम लोगों को कोविड नाइन्टीन से महफूज रखने के दरमियान सही तवाज़ुन कायम करना होगा, जबकि बच्चों को रखने के जिस्मानी और ज़हनी सेहत के असरात को कम करना होगा। Federal public safety minister Bill Blair की जानिब से ऐलान किया गया कि नोवा स्कॉशिया में होने वाले फायरिंग के वाक़ये की पब्लिक इंक्वायरी की जाएगी, जिसके नतीजे में बाईस अफराद हलाक हुए थे। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। हुकूमत की जानिब से नोवा स्कॉशिया में होने वाली फायरिंग के वाक़ये की पब्लिक इंक्वायरी का फैसला किया गया है। हुकूमत की जानिब से यह फैसला शदीद अवामी रद्द-अमल के बाद किया गया। Federal public safety minister Bill Blair की जानिब से ऐलान किया गया है कि नोवा स्कोशिया में होने वाली फायरिंग के वाक़ये की पब्लिक इंक्वायरी की जाए, जिसके नतीजे में बाईस अफराद हलाक हुए थे। ब्लेयर ने एक बयान में कहा, कनाडा की हुकूमत अब इंक्वायरीज एक्ट के तहत मुकम्मल अवामी इंक्वायरी के साथ कार्रवाई कर रही है। कारकुनों, कानूनी माहिरीन, हज़्ब इख्तलाफ की जमातों और अहल खाना ने तशवीश का इजहार किया है कि एक रिव्यू पैनल अवामी तफ्तीश के बरक्स दस्तावेज़ात पेश करने या गवाही देने पर मजबूर नहीं होगा। उन्होंने कहा कि इंक्वायरी गवाहों को तलब करने की अहलियत से आरास्ता होगी या इनसे शवाहिद फराहम करने के साथ साथ दस्तावेज़ात पेश करने की भी ज़रूरत होगी। वाज़ेह रहे कि अठारह अप्रैल को कनाडा के सूबे नोवा में मुसल्लह शख्स की फायरिंग से खातून पुलिस अफसर समेत बाईस अफराद हलाक हो गए थे। बारह घंटे तक जारी रहने वाले मुकाबले के बाद हमला आवर को भी हलाक कर दिया गया था। इस वाक़ये को कनाडा की तारीख में फायरिंग का बदतरीन वाक़या करार दिया गया है। कनाडा भर में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वाले अफराद की तादाद आठ हज़ार नौ सौ बारह तक जा पहुँची है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा भर में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वाले अफराद की तादाद आठ हज़ार नौ सौ बारह तक जा पहुँची है। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में एक बार फिर तेज़ी देखने में आ रही है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक कनाडा में कोरोना वायरस से मुतासर होने वाले अफराद की तादाद एक लाख चौदह हज़ार नौ सौ चौरानवे हो गई है। मुल्क भर में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वाले अफराद की तादाद आठ हज़ार नौ सौ बारह तक जा पहुँची है।
An unprecedented global crisis is being shaped by what you're hearing.
Quebec सूबा कोरोना virus से सबसे ज़्यादा मुतासर हुआ है। सूबे भर में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद अट्ठावन हज़ार आठ सौ सत्तानवे हो गई है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वालों की तादाद पाँच हज़ार छः सौ सत्तर तक पहुँच चुकी है।
It's about our personal triumph in the face of adversity.
ऑन्टेरियो में कोरोना वायरस से अड़तीस हज़ार नौ सौ दस अफराद मुतासर हुए हैं, जबकि हलाक होने वाले अफराद की तादाद दो हज़ार सात सौ अड़सठ है।
Today, we're facing a new historic and once again,
अल्बर्टा में कोरोना वायरस के फैलाव में इजाफा देखने में आ रहा है, जिस पर हुकाम ने तशवीश का इजहार किया है, जबकि इस सिलसिले में हुकूमत की जानिब से अहम इकदाम किए जा रहे हैं। सूबे भर में दस हज़ार चार सौ सत्तर अफराद कोरोना वायरस से मुतासर हुए हैं, जबकि एक सौ सत्तानवे अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में तीन हज़ार पाँच सौ तेईस अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से हलाक होने वालों की तादाद एक सौ चौरानवे है। इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के डायरेक्टर जनरल का कहना है कि दुनिया भर में फ़िज़ाई परवाज़ों की सूरत हाल मामूल पर आने में चार साल लग सकते हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के डायरेक्टर जनरल का कहना है कि दुनिया भर में फ़िज़ाई परवाज़ों की सूरत हाल मामूल पर आने में चार साल लग सकते हैं। डायरेक्टर जनरल ने कहा कि एयर ट्रैफिक की बहाली मुख्तलिफ मुल्कों में सरहदें खोलने से मशरूत है। पहले तवक्को की जा रही थी फ़िज़ाई सफ़र की सूरत हाल दो हज़ार तेईस तक मामूल पर आ जाएगी। उनका मजीद कहना था कि एयर ट्रैफिक की कोरोना वायरस से पहले वाली सूरत हाल दो हज़ार चौबीस तक बहाल नहीं हो सकती। वाज़ेह रहे कि कोरोना वायरस की वजह से दुनिया भर में फ़िज़ाई ऑपरेशन मुअत्तल है, जिसकी वजह से एयर ट्रैफिक इंडस्ट्री शदीद मुतासर हुई है। दूसरी जानिब अक़वाम मुत्तहिदा की आलमी सयाहती तंजीम का कहना है कि जनवरी से मई के दरमियान आलमी सयाहत को तीन सौ बीस अरब डॉलर का खसारा हुआ है। इस अरसे में सयाहों की आमद में छप्पन फीसद कमी आई है। सयाहत की सनत खसारे में जाने से लाखों लोगों की जिंदगियाँ मुतासर हुई हैं। रवां बरस का खसारा दो हज़ार नौ के मालियाती बहरान के खसारे से भी तीन गुना ज़्यादा है। आलमी इदारा सेहत का कहना है कि जिन ममालिक में कोरोना वायरस कंट्रोल कर लिया गया था, उन ममालिक में एक बार फिर कोरोना की वबा में इजाफा देखा गया है। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। आलमी इदारा सेहत का कहना है कि जिन ममालिक में कोरोना वायरस कंट्रोल कर लिया गया था, इन ममालिक में एक बार फिर कोरोना की वबा में इजाफा देखा गया है। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद एक करोड़ अड़सठ लाख निन्यानवे हज़ार तक जा पहुँची है, जबकि इस मूजी वायरस से हलाकतें छः लाख तिरसठ हज़ार छः सौ हो गई हैं। अमरीका ताहाल कोरोना से सबसे ज़्यादा मुतासरा मुल्क है, जहां न सिर्फ कोरोना मरीज़ बल्कि इससे हलाकतें भी अब तक दुनिया के तमाम ममालिक में सबसे ज़्यादा हैं। अमरीका में कोरोना वायरस से अब तक एक लाख बावन हज़ार पाँच सौ अफराद मौत के मुँह में पहुँच चुके हैं, जबकि इससे बीमार होने वालों की मजमूई तादाद चवालीस लाख अट्ठानवे हज़ार तीन सौ तैंतालीस हो चुकी है। कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद के हवाले से ममालिक की फहरिस्त में ब्राज़ील दूसरे नंबर पर है, जहां ये वायरस अट्ठासी हज़ार छः सौ पचास जिंदगियां निगल चुका है, जबकि कोरोना मरीजों की तादाद चौबीस लाख चौरासी हज़ार सात सौ तक जा पहुंची है। भारत कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद में तेज़ी से इजाफे के साथ इस फहरिस्त में तीसरे नंबर पर पहुंच गया है, जहां कोरोना से चौंतीस हज़ार दो सौ चालीस हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि इससे मुतासरा मरीजों की तादाद पंद्रह लाख चौंतीस हज़ार हो गई है। कोरोना वायरस से रूस में कुल अमवात तेरह हज़ार पाँच सौ चार हो गई, जबकि इसके मरीजों की तादाद आठ लाख तेईस हज़ार पाँच सौ पंद्रह हो चुकी है। ईरान में कोरोना वायरस से मरने वालों की कुल तादाद सोलह हज़ार एक सौ पचास हो गई, जबकि कोरोना के कुल केसेस दो लाख छियानवे हज़ार दो सौ तिहत्तर हैं। सऊदी अरब में कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात दो हज़ार आठ सौ रिपोर्ट हुई हैं, जबकि ममलिकत में इसके मरीजों की तादाद दो लाख सत्तर हज़ार आठ सौ इकतीस तक जा पहुँची है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर इंसदाद मलेरिया अद्वियात को कोरोना वायरस के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करने का भरपूर अंदाज में दिफा किया है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर इंसदाद मलेरिया अद्वियात को कोरोना वायरस के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करने का भरपूर अंदाज में दिफा किया है। वाइट हाउस में सदर ट्रंप ने ब्रीफिंग के दौरान अपने ही पब्लिक हेल्थ अहदेदारों से इख्तलाफ करते हुए कहा कि कोरोना वायरस को ख़त्म करने के लिए हाइड्रोक्सी क्लोरोक्वाइन का इस्तेमाल किया जा सकता है। कौमी डायरेक्टर डॉक्टर एंथोनी फाउची ने अमरीकी सदर के मौक़िफ़ को मुस्तरद करते हुए कहा कि वो अपना काम जारी रखेंगे। आलमी इदारा सेहत भी कह चुका है कि हाइड्रोक्सी क्लोरोक्वाइन कोविड नाइन्टीन के खिलाफ मौसर इलाज नहीं है। वाज़ेह रहे कि अमरीकी सदर माजी में भी हाइड्रोक्सी क्लोरोक्वाइन को कोरोना का इलाज करार देते रहे हैं, बल्कि खुद भी इस्तेमाल करने का कहकर दूसरों को इसकी तरगीब देते रहे हैं। हालांकि अमरीकी फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन ने कोरोना मरीजों के लिए इस दवा के हंगामी सूरत में न सिर्फ इस्तेमाल का इख्तियार वापस ले लिया था, बल्कि इसका इजाज़तनामा भी मनसूख कर दिया था। TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फ़िलहाल इतना ही। मज़ीद ख़बरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.